देश भर में 100 करोड़ वैक्सीनेशन होने पर भारतीय जनता पार्टी के द्वारा जश्न मनाया जा रहा है। लेकिन इस बीच Rewa में BJP नेता द्वारा एक लगवाया गया पोस्टर चर्चा का विषय बना हुआ है। दरअसल BJP नेता गौरव तिवारी के नाम से लगे इस पोस्टर में पूर्व मुख्यमंत्री और प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष कमलनाथ की बड़ी फोटो लगाई गई है। भारतीय जनता पार्टी की यूथ विंग भाजयुमो के राष्ट्रीय मंत्री गौरव तिवारी के द्वारा देश भर में हुए 100 करोड़ वैक्सीनेशन पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को शुभकामनाएँ देने के लिए लगाए गए पोस्टर में पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ की वैक्सीनेशन वाली फोटो लगाए जाने के बाद अब भाजपा और कांग्रेस वैक्सीनेशन को लेकर आमने सामने दिखाई दे रही है। कोरोना वायरस के संकट काल से बचने के लिए भारत सरकार के द्वारा कोविड 19 की वैक्सीन तैयार की गई, जिसे जन जन तक पहुँचाने के लिए सरकार के द्वारा लगातार कोशिशें की जा रही हैं। इस बीच वैक्सीनेशन को लेकर कई बार राजनीतिक गलियारों में भूचाल भी मचा और दोनों सियासी दल आमने सामने हुए। इसके बाद विवादों के बीच तकरीबन 10 महीने का सफर तय कर कोविड 19 की वैक्सीन ने समूचे देश में 100 करोड़ डोज पूरे कर लिए, जिस पर देश भर में उत्साह का माहौल देखा गया तथा हर जगह 100 करोड़ वैक्सीनेशन के लिए खुशियाँ मनाई गई। बताया जा रहा है कि विश्व में भारत एकमात्र ऐसा देश है जिसने 100 करोड़ वैक्सीनेशन का पूरा किया। मगर इस वैक्सीनेशन अभियान में अब पोस्टर की राजनीति शुरू हो गई है, जिसके बाद अब एक बार फिर भाजपा और कांग्रेस आमने सामने खड़े हो गए हैं। दरअसल पोस्टर राजनीति की शुरुआत Rewa से हुई, जहाँ 100 करोड़ वैक्सीनेशन पूरे होने के बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को दी जा रही शुभकामनाएँ में BJP नेता गौरव तिवारी के द्वारा मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री तथा कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष की वैक्सीनेशन फोटो वाली पोस्टर लगा दिया है। कमलनाथ की फोटो वाली यह पोस्टर शहर के बीचों बीच रेवांचल बस स्टैंड के सामने लगाया गया है, जिसके बाद अब भाजपा और कांग्रेस आमने सामने देखे जा रहे हैं।
कमलनाथ जी का पोस्टर नहीं लगाया गया है। वैक्सीनेशन जो सौ करोड़ हुआ है देश में मोदी जी के नेतृत्व में उसका पोस्टर लगा है। जिसमें कमलनाथ जी की फ़ोटो ज़रूर है। और इसका उद्देश्य मात्र ये था कि जहाँ कांग्रेस पिछले कई महीनों से रोती आ रही थी कि जिस तरह से वैक्सीनेशन की रफ़्तार है, वो दस साल भी लग जाएँगे इसको पूरे होते होते और पूरे तो डोज होते होते कई और साल लग जाएँगे, कुछ करोड़ डोज भी नहीं दे पाएँगे ये पाँच साल छः सालों में। और मात्र कुछ महीनों में ही नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में जिस प्रकार से वैक्सीनेशन की स्पीड हुई और सौ करोड़ का आंकड़ा पार किया, बिल गेट्स जैसे लोगों तक ने सराहा है उनको। और हमारे जो वॉलेंटियर्स थे, पुलिसकर्मी थे, स्वास्थ्यकर्मी थे, कोरोना वॉरियर्स थे, उन्होंने इतना अच्छा काम किया है। उसको न सराहते हुए कांग्रेस दिल्ली हो, भोपाल हो, ज़िले में हो, कहीं भी हो, केवल प्रेस कॉन्फ्रेंस करके रोती आ रही है। और अभी जैसे ये हुआ है, ये आने लगा है कि वैक्सीनेशन विदेश भेज दिए, नहीं तो और पहले हो जाता। राहुल गांधी जी को भी समझ में आना चाहिए था कि कोरोना जैसी महामारी से हमारी सरकार लड़ रही है, विपक्ष हो आप, आपको साथ देना चाहिए। उन्होंने साथ देने की बजाय केवल कोसते रहे और रोकने की कोशिश की, लेकिन हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी और मध्य प्रदेश में हमारे मुख्यमंत्री जी ने जिस कौशलता के साथ इसको पूर्ण किया है वो काबिल तारीफ़ है। इसीलिए केवल ये उद्देश्य था हमारा बताना और कुछ नहीं।
वैक्सीनेशन को शुरू से ही पर्व के तौर पर लिया जा रहा है BJP और सरकार के द्वारा और सर और कांग्रेस ने हमेशा इसको टिप्पणी की है।
तो मैं वही तो बोला मैंने आपको कि भाई कांग्रेस चाहती ही नहीं है कि कोई सरकार अगर अच्छा काम कर रही है तो उस पर कुछ सकारात्मक टिप्पणी करे, उसको तो केवल विरोध करना है।